नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी को आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Glenmark Pharmaceutical Limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Glenmark Pharmaceutical कंपनी का जो है शेयर का जो रिजल्ट है जून क्वार्टर का, वो डिक्लेयर हो चुका है, जिसमें इसको पिछले मुनाफे से जो है डबल मुनाफा इस बार जो है इस कंपनी को हुआ है। अब ये शेयर जो है पूरी तरह से उड़ान भरने के लिए तैयार हो चुका है और इसमें एक जो है बहुत बड़ी तेज़ी आपको आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। तो बने रहिए Jk EduTech में अंत तक और वीडियो को पूरा जरूर देखिए, तभी जाकर आपको क्लियर समझ में आएगा। देखिए, जो Glenmark Pharmaceutical कंपनी है, ये Pharmacy sector का कंपनी है, जिसमें जो है इसके जून क्वार्टर रिजल्ट में इसको जो है दो सौ चौवन करोड़ रुपए का जो है शुद्ध नेट बेनिफिट हुआ है। इसकी नेट प्रॉफिट जो दोस्तों दो सौ चौवन करोड़ की हुई है जून क्वार्टर में रिजल्ट में, यानी जो इसका जून क्वार्टर का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है Glenmark Pharmaceutical Limited का, इस जून क्वार्टर रिजल्ट में जो है Glenmark Pharmaceutical कंपनी को टोटल जो है दो सौ चौवन करोड़ का फ़ायदा हुआ है इस जून क्वार्टर 2020 में। तो ग्लेनमार्क एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, मेडिसिन से रिलेटेड कंपनी है, ठीक है। तो इसमें जाहिर सी बात है कि इसमें उछाल आएगा। यदि बात की जाए पिछले फाइनेंशियल ईयर की, तो पिछले फाइनेंशियल ईयर में इसे एक सौ नौ दशमलव अट्ठाईस करोड़ यानी कि एक सौ नौ करोड़ अट्ठाईस लाख का शुद्ध बेनिफिट हुआ, लेकिन इस बार जो है मुनाफा जो है डबल हो गया है। जी हाँ दोस्तों, मुनाफा डबल हो गया है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस शेयर में क्या होने वाला है। आपको पता होगा कि Glenmark Pharmaceutical कंपनी जो है फार्मेसी की कंपनी है। अभी पिछले महीने इसने दावा किया था कि ये जो है कोरोना वायरस की दवा बनाने, बनाने में इसको कामयाबी मिल सकती है, जिसके कारण इसका शेयर एक ही दिन में 227 से 30 परसेंट जो है जंप कर गया। 30 परसेंट की तेज़ी जो है आपको Glenmark Pharmaceutical कंपनी में पिछले एक महीने में, पिछले एक महीने पहले आपको देखने को मिली थी। तो Glenmark Pharmaceutical कंपनी जो है एक रेपुटेशन कंपनी है और इसने जो है फेविक्यूर नाम की जो है कोरोना वायरस की टेबलेट बनाई थी, जिसके कारण इसका 30 परसेंट जंप हुआ था। यदि बात की जाए आज की ट्रेडिंग सेशन में, तो आज की ट्रेडिंग सेशन में Glenmark Pharmaceutical कंपनी का शेयर जो है चार सौ पंचानवे रुपये से ओपन हुआ, पाँच सौ नौ रुपये इसने हाई बनाया और चार सौ छिहत्तर रुपये साठ पैसे इसका लो रहा। इसकी लास्ट ट्रेडेड प्राइस थी दोस्तों चार सौ बयासी रुपये पचहत्तर पैसे, यानी टोटल इसमें one point four eight percent की ग्रोथ आज के डेट में देखने को मिली, यानी कि तकरीबन सवा सात रुपये के करीब में जो है आज इस शेयर में तेज़ी आपको देखने को मिली, ठीक है। यदि पिछली क्लोजिंग की बात की जाए तो पिछली क्लोजिंग यानी कि फ्राइडे को चार सौ पचहत्तर रुपये सत्तर पैसे पे जो है शेयर क्लोज हुआ था। तो अब इसका रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है Glenmark Pharmaceutical कंपनी का, तो इस रिजल्ट से जो है इस शेयर में काफ़ी भूचाल आने वाला है और इस शेयर जो है आपको अच्छा रिटर्न बना के देगा, क्योंकि किसी भी कंपनी का जो है रिजल्ट, क्वार्टर रिजल्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर क्वार्टर रिजल्ट अच्छा आता है तो शेयर होल्डर का ट्रस्ट उस शेयर पे बना रहता है और वहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी बनती है और वो शेयर जो है ग्रोथ करता है, क्योंकि जहाँ पर ज़्यादा बायर आएंगे निश्चित रूप से वो शेयर जो है आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ेगा यानी ग्रोथ करेगा और उसमें उसके वो जो शेयर जो है उछाल देगा और आपको एक अच्छा बेनिफिट बना के देगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और हाँ, यदि आपने ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी में पैसे इन्वेस्ट किया है तो नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए कि आपने ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड में कितने पैसे में इस शेयर को सेल बाय करके होल्ड करके रखा है। वीडियो देखने के लिए।